भारत निया यात्रा ये कॉंग्रेस का आज का सबसे बड़ा दाव मारा जा रहा है क्योंकि इसकी खवर किसी को नहीं थी भारत जोड़ यात्रा डूपोइंटो की वात हो रही थी लेकिन उसका रास्ता तया नहीं था ये था कि वो उन राज्यों से हो सकता जाए जहां पे इं कर संक्रांती के आसपास है और उसके बाद एंड होगा सीधे मार्च में ठीक चुनाव डिकलेर होने से कुछ तिनों पहले और इसका इंपक्ट बहुत जादा जो आने वाले चुनाव हैं उस पर देखने को हो सकता है क्या मोधी सत्ता को भारत निया यात्रा क्या सत्ता से ब कांग्रेस है और इंडिया गडबंधन के जो दल है क्या उनके बीच में नया रिष्टे कायम कर सकता है जो भारत निया यात्रा है यह भारत जोड़ो यात्रा से कितनी अलग है सबसे पहला फर्क तो हमें इसके नाम में नजर आता है पहली बार इसका नाम था भारत जोड़ो यात्रा अब उसमें एक नयाई शब्द भी जुड़ गया है अगर हम नयाई शब्द का याद करें तो 2019 के इलेक्शन में कॉंग्रेस एक स्कीम लिए कर आई थी नयाई स्कीम नयाई का मतलब था एक न्यूंतम राशी जो की प्रतेक परिवार को दी जाएगी तो वो जो एक नहीं बहुत बड़िया स्कीम थी जिसमें की गरीब परिवारों की महिलाओं को 6000 रुपे महिना के हिसाब से ताकि वो अपने घर का जो खर्च है वो चला सके लेकिन वो पुलवामा का कुछ इस तरह का दड़का लगा की वो जो एक बहुत अच्छी जो और अमीर में बहुत जादा फर्क है आप देखें कि जो राजनीती में भी जैसे की बार बार ये मुद्दा उठाये जा चुका है कि ओबिसी इसको जादा से जादा उपर की तरफ उंचे पदों पर या मंत्री पद पर नहीं लाए जाता तो वो भी एक इशू है और तीसरा की शब्द है इसमें मतलब आर्थिक सामाजिक और राजनीती तीनों तरह के नियाई जो आम आदमी को मिले उनको साधारन पाशा में उन तक पहुंचाया जाए कुछ इस तरह का जो मोटो लेकर कॉंग्रिस जो है उसने ये इसका नाम रखा है भारत निया यात्रा तो पिछ जिरुमें बहुत लोगों को यकीन नहीं था कि यात्रा पूरी भी होगी या लोग उसमें शामिल होंगे कि नहीं लेकिन वह कारवा जो है वो बढ़ता चला गया था तो इसी प्रकार ये मुद्धे बहुत बड़े हैं आर्थिक सामाजिक और राजनीतिक नियाई नियाई जो है उसके महता बहुत जादा बढ़ गई है उसका विश्वास दिलाना कैसे लोग अपने अधिकारों के लिए खड़े हों तो इस से जो इन्हों ने नाम रखा है भारत नियाई यात्रा तो कुछ सोच समझ कर उसका रखा है दूसरा आप देखे कि पहले वाली यात्रा ज सकते हैं जहां पर शहर या गाओं पढ़ते होंगे वहां पे पैदल चलेंगे बाकी रास्ता जो बस से कबर किया जाएंगे एक अची टेक्निक है सबे भी बचेगा और क्योंकि आने वाले इलेक्शन्स है उसके लिए भी समय निकाला जा सकेगा एक और पिछली जो भार जोडती हैं और इसमें जो रास्ते में के चोटी चोटी यात्राएं थी या चर्चाएं भी करीबं तीन सो उन्होंने इसके आसपास की थी तो केवल चलना नहीं है सड़क पर जो लोग है या उस जगह पर अगर कुछ है मंदिर है मस्जिद है या गुर्दवारा है वहां भ तो उनके पास जादा मुक्य होंगे लोगों के साथ अटैक्श होने के फर्स तिंग जन समर्थन हासिल करेंगे अपनी पार्टी के लिए देश के लिए दूसरा अब देखे इसमें से जितने इंडिया गठबंदन के अब नए ग्रूप हैं जिसमें की इसमें वेस्ट नितिश कुमार है और फिर यूपी में अखेलेश है तो जब इन राज्यों से यात्रा निकलेगी तो जो इंडिया गठबंदन के अलाइस हैं जितने मैंबर्स है वो भी उनके साथ जुडेंगे तो उनका जो लोकल समर्तन है वो और कॉंग्रेस का समर्तन वो इकठा सड़क पर निकलेगा तो इससे इंडिया गठबंदन में भी और मजबूती आएगी लोगों में विश्वास बढ़ेगा और एक और शीज अगर हम इसमें देखे तो ये घूमते हुए मध्यप्रदेश, राजस्तान, चातिसगर्ड जिसमें से कि अभी-अभी करंटी वो अपनी प पर लास्ट में मुंबई, मुंबई में जहां पर इनके साथ ठाकरे भी हैं और जो शर्द यादाव भी हैं तो बहां पर इसका समापन होगा, तो मनिपूर से शुरुआत और मनिपूर पे एंट, और शुरुआत मनिपूर से, आप ये देखिए, कि ये केवल पॉलिटिकल ही है, जैसे कि वेड़ों को पालने भी का है, कि नोन पॉलिटिकल रियातरा है, तो मनिपूर और मेगालिया और आसाम, इनमें बहुत कम सीट्स हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इसको मनिपूर से स्टार्ट किया गया है, और मनिपूर में राहूल गांदी पहले भी चाक होगी, वो अपना ही एक अलग इंपैक्ट लेकर आएगी. आपको नहीं लगता है, यह बहुत बड़ा दाओ है, जो कि राहूल गांदी जी ने चला है, क्योंकि साफ तोर पे अगर यह यात्रा होती है, और उसी समय लब लगतार रेलियों को दौर शुरू हो जाएगा, पी यह जो रेलियां जो है, वो उस पार, उस कॉंसेट को छोड़के सीधे संकों बे उत रहा है, तो यह बहुत बड़ा आपको रिस्क फाक्टर नहीं लग रहा है, जो कॉंग्रेस ने उठाया है, या फिर यह उनकी लिए बहुत बड़ा एक तरह से बूल बन सकता है, मतलब आ मेडिया के सरी है, आपको क्या लगता है, यह रिस्क है या बहुत बड़ा एक तरह से प्रोफिटेबल स्टेप सावित होगा, कॉंग्रेस के लिए, यह एक अपनी यात्रा से पहले, अपनी इलेक्शन कैंपेइनिंग जो है, वो कल से शुरू कर देंगे, तो कल से जैसे कि ह है तयार हम, जो उन्होंने लोगों ही रखा है, कि हम आने वाले इलेक्शन के लिए तयार है, तो इट मेंस यात्रा से पहले, उनकी इलेक्शन कैंपेइनिंग स्टार्ट हो गई है, तो इस पहले से शुरूआत करने का फाइदा यह हुआ, कि बेशग यह यात्रा नॉन पोल सारी 355 में से 255 के आसपास तो भाजपा ने जीती तिर कॉंग्रस को केवल 14 सीट मिली थी, लेकिन उसके बावजूद भी, इलेक्शन कैंपेइनिंग में ही यह सारा रासा इंक्लूड भी हो जाएगा, इसमें एक चैलेंज जो है, अगर हम पॉलिटिकली नेराटिव के हिसा नेशनलिजम का है, और इस बार पुलवामा जैसा स्टन्ट अगर कुछ ऐसा कोई उमिद नहीं करता कि कुछ ऐसा हो सकता है, तो इस वगत अगर भुनाने के लिए एक मुद्दा है, तो भाजपा के पास केवल राम मंदिर का है, तो उस राम मंदिर के बाद, कब इलेक्शन अनाउस हो जाएंगे, हम यह भी नहीं जानते हैं, हो सकते हैं 20 मार्स से पहले इलेक्शन भी अनाउस कर दिया जाए, तो उस पूरे टाइम पीरिड के दोरान, करीबन पहली जन्वरी से ही शुरू हो जाएगा, और जब तक इलेक्शन होंगे, मेंस्ट्री मीडिया पर सिर् पहली भारत जुड़ यात्र थी, उसके फाइदे कितने हुए थे, पहली बात कॉंग्रेस रिवाइफ हुई, उसने तीन राज़े जरूर हारे, लेकिन अपना वोट बैंक बनाए रखा, युवा जो लोग थी, वो उनके साथ जुड़े, और वहां से नजर आता है, कि जब कन्या कुमारे से शुरू हुए था, और जब वहां पे कश्मीर में खत्म हुए था, तो उनके पास कितने लोग खड़े थे, रास्ते में उनके साथ, कितने दूसे दलों के लोग, फिल्म इंडस्ट्री से लोग, आर्ट से लोग, फाइनस से लोग, कितने उनके साथ रास्त जब आप देखें, जब बैंगॉल में से गुज्रेगा, जब बिहार में से गुज्रेगा, वो तो इंडिया के अपने मैंबर्स के ही स्टेट्स हैं. जब इस यात्रा के साथ यह निकलेंगी तो एक बड़ा हुजूम नजर आएगा और इस वगए जो है वो सोशल मीडिया पे जो है राहूल गांदी और युवा उनको काफी हद तक ट्रॉल भी करते हैं और उनको आगे हैश्टाग बनाके यह काफी पॉपलर हो चुके हैं और उसको जादा-जादा पॉपलराइज कर देंगे सोशल मीडिया में राहूल गांदी काफी फेमस होते जा रहे हैं तो एक मेंस्ट्रीम मीडिया की कार्ट से सोशल मीडिया से निकलाएगी वो कोई बड़ी बात नहीं है तो यह जरूर है कि जरवरी के माह में हमें दोनों ची होता है तो राहूल कांदी की अपील बढ़ रही है हां बिचली बार जब हमने देखा थे शुरुआत में उनकी हलकी से दाड़ी थी लास तक जाते या थे बहुत बड़ी दाड़ी और पूरा लुखी चेंज हो गया था शक्री भी बदल गई तो वह इस बार देखने को मिल बास करने का इंटरेक्शन का जो तरीका है उसमें काफी मैचोर्टी आ गया वो पोलिटिकल बहुत मैचोर हो गए है और यह एक पोलिटिकल मैचोरेटी है जो पो संसत से निकालने के बाद संसत में दुबारा उनको बुलाना पड़ा तो यह जो भारतनिया यात्रा है बीज जो मकसद हैं उनको बड़ी साधार भाशा में आप उनको बता सकते हैं एक जन समर्तन जन सलाब का आप खासिल कर सकते हैं